ओम। प्रिय विद्यार्थियों, अवकाश के बाद मैं आप सबका इस नैतिक शिक्षा विषय की कक्षा में हार्दिक स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज हम एफ ए टू प्रारंभ करने वाले हैं। तो आज हम इसके आधार पर पाठ नंबर छः पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है अच्छा बालक। तो अब हमें ये सीखना है इस पाठ के माध्यम से कि अच्छा बालक किसे कहा जाता है और अच्छा बालक बनने के लिए हमें क्या क्या करना पड़ता है। तो आइए हम इसे प्रारंभ करते हैं। विश्वबंधु अच्छा बालक है। अच्छा बालक कौन है? विश्वबंधु है। बच्चों, आप पाठ को ध्यान से पढ़ेंगे और समझेंगे, क्योंकि आप लोग जानते हैं आपने एफ ए फर्स्ट के एग्जाम दिए तो अधिकांश प्रश्न आपको पाठ के माध्यम से ही पूछे जाएंगे, पाठ के बीच में से ही प्रश्न आएंगे आपको। विश्वबंधु अच्छा बालक है, सभी उससे प्यार करते हैं। विद्यालय में और मोहल्ले में उसकी प्रशंसा होती है। घर पर आने वाले मेहमान भी उसे अच्छा बताते हैं, उसे अपने यहाँ आने के लिए आमंत्रित करते हैं। अब विश्वबंधु जो अब बहुत ही अच्छा बालक है और सब लोग उससे बहुत ही ज़्यादा प्रेम करते हैं। विद्यालय और मोहल्ले, गांव में और विद्यालय में और हर जगह उसकी क्या होती है, प्रशंसा होती है। और घर पर आने वाले जो मेहमान होते हैं, जो उनके घर में जो भी मेहमान आते हैं, वो सब उसे बहुत ही अच्छा बालक बताते हैं। उसने और उसे अपने यहाँ आने के लिए आमंत्रित भी करते हैं। अब आप लोग तो जानते हैं कि अच्छे लोगों को हर कोई अपने घर बुलाना चाहता है। विश्वबंधु सदा सवेरे उठता है, रात सुख से बीती, इसके लिए परमात्मा का धन्यवाद करता है। वो बालक कौन, अर्थात विश्वबंधु, जब भी प्रातःकाल उठता है तो उसके लिए क्या करता है कि हे प्रभु, आपके आशीर्वाद से मेरी रात अच्छी बीत गई है, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। शुभ दिन कर्मों में और सुख से बीते, इसके लिए वह परमात्मा से प्रार्थना करता है। और रात बीतने के लिए तो धन्यवाद करता है, लेकिन दिन कैसा हो कि अच्छे कार्य में बीते, अच्छा कार्य करूं मैं सारा दिन भर और मेरा दिन सुख से बीते, इसके लिए परमात्मा से वो प्रार्थना करता है। चारपाई से उठकर वह माता पिता तथा बड़ों को नमस्ते करता है। जब भी वो अपने बिस्तर से उठता है, अपने चारपाई से उठता है, तो सर्वप्रथम वो अपने माता पिता और अपने से बड़ों को नमस्कार करता है। शौच और दातुन से निवट कर कुछ दूर भ्रमण करता है और शौच आदि से निवृत्त हो करके अथवा दातुन इत्यादि और करके और कुछ दूर के लिए वो क्या करता है, भ्रमण अर्थात घूमने के लिए, प्रातः काल की सैर के लिए वो चला जाता है।
फिर लौटकर व्यायाम, स्नान और संध्या करता है। फिर जब वापस आता है तो क्या करता है? सबसे पहले व्यायाम करता है, फिर उसके बाद स्नान करता है और उसके बाद संध्या करता है। हल्का कलेवा करके विद्यालय में सुनाए जाने वाले पाठ को दोहराता है। फिर हल्का सा वो अल्पाहार करता है और उसके बाद क्या करता है, जो उसको पाठ उस दिन विद्यालय में सुनाना होता है उसे दोहराता है, अर्थात उसे पढ़ता है। विद्यालय जाकर वह वहाँ अपने अध्यापकों को आदरपूर्वक नमस्ते कहता है और विद्यालय में जब पहुँच जाता है तो अपने अध्यापकों को, अपने टीचरों को श्रद्धा से, बड़े विनम्र भाव से वो नमस्कार कहता है। विश्वबंधु पढ़ने में मन लगाता है और विश्वबंधु क्या करता है, पढ़ने में बहुत रुचि लगाता है और मन से मन लगा करके पढ़ता है। शरारत नहीं करता और शरारतें वो विद्यालय में कभी नहीं करता है। अपने साथियों के साथ प्रेम का व्यवहार करता है और अपने सहपाठी, अपने क्लासमेट जो उसके साथी हैं उनके साथ वो प्रेम का व्यवहार करता है, प्यार का व्यवहार करता है। पुस्तकों और कपड़ों को सफाई से रखता है और अपने अपने कपड़े, अपनी किताबें, अपनी नोटबुक्स जो होती हैं उनको बड़े साफ सुथरा करके वो रखता है। लिखते समय सुंदर और साफ लिखता है और जब भी वो लिखने बैठ जाता तो बहुत ही सुंदर सुंदर और सफाई के साथ लिखता है। अध्यापक द्वारा प्रश्न किए जाने पर सीधा खड़ा होकर नम्रता से उत्तर देता है और जब भी उसके टीचर्स उसके कोई उससे कोई भी प्रश्न पूछते हैं तो वो क्या करता है, खड़ा होकर के बड़ी श्रद्धा के साथ बड़ी विनम्र भाव से अध्यापक का उत्तर देता है। यदि पढ़ाई की कोई बात अच्छी तरह समझ नहीं आती तो उसे पूछने में झिझक नहीं दिखाता और जब टीचर्स पढ़ाते तो उसे कोई बात यदि समझ ना आए तो वो उसमें पूछने में झिझकता नहीं है कि मतलब डरता नहीं है, वह पूछने में वो श्रद्धा से पूछ लेता है। वह अपने साथियों की भी पढ़ाई में सहायता करता है और अपने साथ अपने अपने पढ़ाई के साथ साथ अपने सहपाठियों, अपने साथियों की भी पढ़ाई में वो मदद करता है। पढ़ाई समाप्त होने पर विद्यालय से सीधा घर जाता है और घर आकर माता पिता को फिर नमस्ते करता है। विद्यालय से जब छुट्टी हो जाती तो वो तुरंत घर को निकल जाता है और घर जा कर के पुनः अपने माता पिता को फिर से नमस्कार करता है। भोजन करके कुछ आराम करता है, फिर घर का कुछ काम करके खेलने चला जाता है और विद्यालय से घर पहुंच करके थोड़ी देर आराम करता है और क्या करता है, फिर कुछ देर खेलने के लिए चला जाता है। वहाँ घंटा भर खूब खेलता है। घर आकर गर्मियों के दिनों में फिर से स्नान करता है। जहाँ पर खेलने जाता है वहाँ पर काफ़ी देर तक खेलता है और फिर घर आकर के यदि गर्मियों के दिन हो तो पुनः स्नान करता है और फिर क्या करता है, पढ़ने बैठ जाता है। रात के भोजन के बाद भी वह टहलना नहीं भूलता और जब रात्रि का भोजन करता है, जब डिनर करता है तो उसके बाद भी वो थोड़ी देर वहाँ पर घूमता फिरता है अर्थात टहलता है। वह शाकाहारी भोजन करता है और भोजन जो होता है उसका सदा शाकाहारी होता है, वो कभी भी नॉन वेज इत्यादि नहीं खाता है।
फल तथा दूध उसे अधिक पसंद है और फल फ्रूट और दूध इत्यादि जो होते हैं वो उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। कभी कभी भुने हुए चने गुड़ तथा गन्ने का भी आनंद लेता है और कभी कभार वो भुने हुए चने भी खा लेता है, गुड़ तथा गन्ने को भी खा करके उसका भी आनंद लेता है। चने चबाना और गन्ना चूसना वे दांतों का व्यायाम मानता है। वो अपने दांतों को कैसे व्यायाम मानता है? दांतों का चने चबाना और गन्ने का रस चूसना, ये सब दांतों के व्यायाम के लिए वो उपयोगी मानता है। तो बच्चों, इस पाठ को आप पढ़ेंगे, समझेंगे, इस वीडियो के माध्यम से पुनः पुनः समझेंगे और इससे आगे का पाठ हम कल पढ़ेंगे। तब तक के लिए ओम शम।